वहाँ वहाँ और एक पार से तीर और एक पार से धनुस का निसाना जो है साधकर लच्च को किस तरीके से भेदेंगे उसको देखिएगा बड़े ध्यान से देखिएगा हैंड बालेंस करके और पैरों से तीर चलाते हैं आपर चलिए पहले इनके आंखों पर पट्टी बांद कुल किस्ति समय करके शाए मंत्लर शुचकर आइगा तार्गेट वाँ गजब कास सीधरर movement भानन कंधा पूद्टे कर वहाँ जब तक फोड़ेंगे नहीं एक अई निसाना लगाते CTLgintraday here-put taught अगर इस बच्चे को मौका मिल जाए तो एक विहारी पूरे वर्ल्ड पर भारी और पुझे सलेते हुए सामने अपने लच्छ को बड़ी आसानी के साथ देग रहे हैं रूद्री आपर अपने लच्छ को एक आगरमन से और यह देखें पहली बड़ी इनोंने अपने लच्छ पर काली पट्टी बांध करें प्रतवी राज चौहान और अरजुन की तरह बिना देखें किसी भी जो है लच्छ को बड़ी आसानी के साथ देते हैं मित्रों यह पूरे भारत के लोते ऐसे लाल है मित्रों जो लगबग 20 फुट दूर से आख बंद करके निसाना लगाते है और किसी भी लच्छ को बड़ी आसानी के साथ भेज देते हैं 360 डिगरी जो है इनका जो है सरीर घूम जाता है मैं भी दिखाऊंगा कि आख पर पट्टी बांध करो और आख बंद करके उल्टा पैर जो है यह पैर से कैसे तीरंदाजी करते हैं अमूमन देखा जाता है कि त और तमाम राजा महराजा जो है वो पहले तीरंदाजी हाथ से करते थे लेकिन प्रिथभी राज-चवान और अर्जुल जैसे महान धंधर ने आख बंद करके तीरंदाजी की और जिसका परिणाम यह है कि बिहार का यह लाला जुनहीं को देखकर आख बंद करके उल्टा प किस तरीके का अर्चरी करते हैं? उस निछाने को देखते हैं .. आख बंद करके भी अपने लच्छ को भेद देते हैं तीर चलाते आख बंद करके कितना उमर हुआ सिर्फ नव साल के हैं और इतनी कम उमर में यह सारी प्रतिभा दिखा रहे हैं और बाते होंगी थोड़ा सा और डिसकस होगा लेकिन पहले इनका कार नामा देखते हैं तीन कैमरे से हम दिखाएंगे इधर से एक लोग इधर से एक लोग और विसाला आप इधर से रुद्र हो चुकी है अपने पूरे सरीर को इन्होंने घुमा कर रख दिया है निसाना लगाते हुए लच्छ यहां पार जोए लच्छ को और यह देखिए गुबाड़ा को इन्होंने भेद कर रख दिया है और यहीं कहते हैं कि कहीं नहार बीर्वान के होत चीक ने पात देखन में चोट लागत घाउ करत गंभीर और गुबाड़े को ऐसा घाउ किया है बिहार के लाल ने कि जो गुबाड़ा फूट गया है लगबाड़ा फूट जो है डिस्टेंस इनका लच्छ से एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस बारा दस बारा फिट का यह डिस्टेंस है जहां से यह बड़ी आसानी के साथ अपने लच को उल्टा कर होके और पैर के बल जो है यह भेद कर रख दिये हैं क्या कहां से सीखा यह सब मैनत करने पर कुछ भी आसान होता है सच में कहां से मैनत करना सीखा आख से पटी बांद कर और मैं आख बंद कर कर मारता हूं आप पत्ती बन्द कर भी मारते ते अच्छा यह बता है यह उघ्रा फूट आर्चरी शिखा है यूगा भी आप करते हैं यह उघ्राइब करते हैं और योगा में 360 डिगुरी जो है उपने पैर को एक दम घुमा देते हैं और यही कारन उसका फाइदा इनको आर्चरी में मिल रही है अभी हम लोग मगद इन्वर्सिटी के काइंपस में खड़े हैं यह कोई स्पोर्ट कॉम्पलेक्ट को कोई खेल का मैदान नहीं है यहां पर इतना बड़ा कैंपस है अगर बनाया जाए तो पांच बड़े-बड़े इंटरनेश स्पोर्ट को समारने के लिए कोई स्पोर्ट कॉम्पलेक्स और स्पोर्स ग्राउंड तक नहीं बनाएगा सोचिए कि बिहार के अंदर इतनी प्रतिभा है कि अगर जो है इसको मौका मिल जाए तो यह सच में आगे चलकर बिहार का नाम रोशन कर सकता है यह बताए और क्या क यह करता हुँ क्या परना चाहते हो आग और इसे थैस्तों ग्यां कि ट्राइड कि ऐसा जाता है तो फुट-अर्चिरी घर तार्गेट करने के लिए ज्यादा तर लोग ये रिकब कंपाउंड और रिकब का यूज करते हैं जिसका दाम अढ़ाई से तीन लाख रुपया है तो मैं उतना एफोर्ट नहीं कर सकता था तो मैंने सोचा कि उना ट्वाय आर्चिरी मैं खरीद के इसका उप्या करके देखूं तो ये बिलकुल है लेक जो ये जब ये नेशनल जीत के आएगए तो एक साहनगूति के तरुपर सुनाया गया कि आखर जीत जाता है नेशनल तब हम लोग कोशिस करेंगा अच्या ना चाहते हैं क्या क्या करना चाहते हैं अलंभी चैंपियन बना चाहते हैं शच में स्केटिंग योगा और आर्च कि अब वो समय आ गया है जिस समय का आप लोग बेसबरी से इंतजार कर रहे थे जब रुद्र अपने आखों पर काली पट्टी बांध कर और इस गुबाड़े वाले लच्छ को अब बिना देखे जो है इस लच्छ को भेद देंगे इनके पिता जी है सर लाइए तयार है आप क्या करने के लिए आख बंद करके तीर चलाओंगा आख बंद करके तो काली पट्टी बांधियेगा तयार है ना चलिए पहले इनके आखों पर पट्टी बांधी जाए फिर और बात होगे जो है यह कौन सी मूवी में देखा था आपने बाबू इस चीज को प्रत्वी यहां पर जो है दसरत मांजी जैसे लोग पहाड काट कर रस्ता निकाल देते हैं सर यहां पर सुन्य की खोज हो जाती है तो यह कहें नहीं होगा देखिए फिर से छोटा सा बच्चा निसाना लगाता हुआ वाह बहुत बढ़िया बहुत सांदर पकड़ा बहुत अच्छा ह तरगेट वाह गजब हलका सा सीधा रखो वाह बहुत सांदर गुबाला तो नहीं फूटा है लच्छ तो नहीं फूटा है लेकिन लच्छ को टेच जरूर कर लिया है और एक बिहारी सो पर भारी फिर से देख सकते हैं में तो यहीं बिहार की प्रतिबा है और बड़ा मुश पर यह सकते हैं यह जमीन का क्या सरaltet में चुबते होंगे चुबते है यह ऐसे क्या होता है लगाइन ही और यहीं अगर अगर विमार देता जो है विहार का नाम कहीं से भी अ तो एक अच्छा सा ग्राउंड नहीं होने के कारण नहीं आना पड़ता है अगर ग्राउंड मिल जाए तो क्या क्या कर सकते हैं ग्राउंड मिल जाए तो मैं अलम्पिक विनर बन जाऊंगा पक्का दूसरी मरतबा यानि दूसरी बार हम फिर से प्रयास करवाएंगे जब तक तोडेंगे नहीं तब तक छोडेंगे नहीं जब तक फोडेंगे नहीं तब तक छोडेंगे जब तक फोडेंगे तब तक छोड आप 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 अबमार्सान आप अजिक उनका उनकाघा आप भाइए आपन से अनकाया जयाया जरा कर आप कन पुceu भी झाप जिस जिए आप जिक पूरख एख स्थी हेसिऊ हे जास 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 उनका आप जाँ जिस तल सय ट्रेक्त Уड ces तारूर थे कर तो na आप बहुत सांदर यह देख लीजिये और बिहार के लाल ने कमाल कर दिया मैंने कहा था जब तक भोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं वाह वाह बहुत सांदर बहुत बढ़ियां फोड़ दिया और इसको प्रतिभा को सरह दिया जाए ना नेता लोग तो सजबात हुए यह नितिश कुमार जी बिहार का नाम जो है ना टोक्यों में और इसके बाद जापान और जर्मनी रूस में रोसन करके आएगा और कहा तब अच्छा जब तक फोड़ेंगे नहीं तब छोड़ेंगे चलिए एक बार फिर से हम यह चीज़े जो है बड़ी बड़ी टेली विजन स्क्रीन पर देखते थे लेकिन आज जब मेरे सामने यह सारी चीज़े हो रही है तो मुझे भी बड़ा हर्स हो रहा है इसके बाद निसाना लगाते हुए रूद्र यहां पर थोड़ा सा होल्ड क जो है यह बता दिया फिर से कि एक बिहारी पूरे बिस सुपर भारी आठ नो साल का महा जिए बच्चा इतने बड़े-बड़े किर्तिमान अस्थाफित कर देगा अगर इसको मौका मिल जाए कि आप सोच नहीं सकते हैं सर पहले ही मरतबा पहले ही बार में पहले ही प्रयास म और बिहार के लेकिन गुरू द्रोणाचारे बिहार का गुरू नहीं बन पा रहे हैं बास इस देंस के भाग्यविदाता नेता लोग सच में अब किसी एक लब्य को पैदा ही नहीं होने देना चाहते हैं द्रोणाचारे ने अर्जुन को वचन दिया था कि हमारा पढ़ाया हुआ अर्जुन हमारा सिखाया हुआ अर्जुन बिस्वका एक लवता ऐसा धनुधर रहेगा जो महान धनुधर कहलाएगा उससे बड़ा धनुधर कोई हो ही नहीं सकता एक लब्य ने जो है गुरू द्रोणाचारी की मूर्ती बनाकर जंगल में जो है इसके बाद धनुध नहीं कारना है कि एक लव्य का नाम तो लिया जाता है लेकिन महान धरधर कि स्रेड़ी के अरजुन के लिया जाता है और आज के नेता जो भाग्यमिधाता बनकर द्रोणाचारे बनकर बैठे हैं ओसक्ते हैं कि हमारा बेटा ही अर्जुन बनेगा हमारा नाती-पोता ही अर् तो फर्स और जमीन मिश्टेडियम बनवा दे तो रुद्ध प्रताप एक लब्व के बजाए अर्जुन बन सकते हैं और अगर सत्य बात यही है गुरु दुरोणा ने अंगुठा नहीं लिया होता न सर तो अर्जुन से बड़े महानु धंधर जो है एक लब्य होते उसमें क सब्सक्राइब के लिए अपने बिहार की तरफ से खेलना चाहता हूं सच में पूचा जाए तो हर्याना दिल्ली और राजस्थान इसके बाद मध्यप्रदेश चंडिगण पंजाब से इनको आफर आता है लेकिन हम बिहारी है और बिहार के लिए चोटा सा बच्चा इतना स बिहार के नेता लोग बिहार के बारे में नहीं सोचते हैं तो कम से कम इस बच्चे से बिहार के नेता लोग सीखने का प्रयास कीजिए ना यार थोड़ा सा इस बच्चे किसे सीखिएगा तो बिहार के और बच्चों का भी बभी स्योच जोलोगा पता नहीं कितने रुद्र इसमें बहुत सारे बच्चे हैं मतलब बहुत ज्यादा इसमें पोपलेशन तो इसे कारण और कुछ बातों के कारण रेंज जादा नहीं है उसके साथ में ज्यादा होने के लिए कब का यूज होता है तो जो है यह सरकार और का नहीं दिया है प्राक्टिस के लिए लिए है चलिए आपका उज्वल भविश्यों आप आगे जाएं आप ओलंपिक खेलें तमाम सुभकामन आपको बाबू थैंक यू इस वीडियो को देखने के लिए तमाम दर्सकों काभार बाघ विद्यातन नेता लोग थोड़ा साइब देखने के लिए तमाम द्रसकों काभार शुक्रिया शुपकामना मित्रो धनिवाद।